दोस्तों हम लोगों ने लास्ट वीडियो में JSX का जो एग्जाम्पल बनाया था, है ना, अगर मैं JSX के एग्जाम्पल की बात करूं तो उसका आउटपुट क्या है, उसका आउटपुट कुछ ऐसे दिख रहा था, ठीक है। ये ये लास्ट वाला JSX का फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा था जिसका आउटपुट हम लोगों ने h1 tag को प्रिंट किया था JSX component के थ्रू, जिसका आउटपुट कुछ ऐसा दिख रहा था, ठीक है। आज हम लोग इसी एग्जाम्पल को कुछ दूसरे तरीके से बनाते हैं, है ना। दूसरे तरीके से बनाते हैं मतलब मतलब आ, मैं इसको एक काम करता हूं, मैं इसको एक और फाइल बना लेता हूं यहाँ पे, ठीक है। तो मैं क्या करता हूं, एक नई फाइल बनाता हूं और एक नई फाइल बना के मैं यहाँ पे मैं एक नई फाइल क्रिएट कर लेता हूं और इसको मैं नाम दे देता हूं example two dot H T M L, ठीक है। Example two dot H T M L दूसरी फाइल बना ली मैंने और इस कोड को मैं पूरा कॉपी करता हूं और एग्जाम्पल टू डॉट इसमें पेस्ट करता हूं, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं कि ये स्क्रिप्ट टैग के अंदर जितना कोड लिखा हुआ है ना, इसको हटा देते हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने लास्ट एग्जाम्पल जो बनाया था वो कैसे बनाया था, हम लोगों ने यहाँ पे एक एलिमेंट क्रिएट किया था, JSX element यहाँ पर क्रिएट किया था और ये हमारा वो एलिमेंट था जिसमें हमारा रूट एलिमेंट था डिव, डिव इसके अंदर हम लोगों ने यहाँ पे रेंडर करवाया था। आज हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग बनाएंगे एक फंक्शन और फंक्शन के थ्रू फंक्शन के थ्रू एलिमेंट को कराएंगे रेंडर, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ और फंक्शन के थ्रू मैं इस एग्जाम्पल को कराता हूँ रेंडर, ठीक है। तो इसको हम लोग बंद कर देते हैं और इस विंडो को भी हम लोग बंद कर देते हैं। एग्जाम्पल टू में ओपन कर लेता हूँ। एग्जाम्पल टू ओपन करने के बाद में यहाँ पे मैं लिखता हूँ कोड, ठीक है। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे एक फंक्शन बनाता हूँ। मैंने बनाया फंक्शन, फंक्शन बनाने के बाद में यहाँ पे बनाया मैंने माई एपीपी, ये एक फंक्शन बना लिया मैंने। फंक्शन बनाने के बाद में इस फंक्शन के अंदर मुझे क्या बनाना है, तो मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक वेरिएबल लेट माई एलिमेंट, ये मैंने एक एक वेरिएबल बनाया और इस वेरिएबल के अंदर मैं लगाता हूँ एच वन टैग और एच वन टैग के अंदर मैं लिखता हूँ एग्जाम्पल सेकेंड, ठीक है। ये मैंने लिख दिया एच वन टैग के अंदर। तो ये पहला माई एलिमेंट बन गया मेरा।
ठीक है, अब मेरे को क्या करना होगा, यहाँ से इसको रिटर्न करना होगा, क्योंकि मैं एक फंक्शन बना रहा हूं, तो मैंने रिटर्न किया माय एलिमेंट। ठीक है, इसको मैंने एलिमेंट को बनाया और यहाँ से ये फंक्शन बना के मैंने रिटर्न कर दिया। अब इस फंक्शन के बाहर मुझे क्या करना होगा, रूट एलिमेंट को गेट करना होगा। तो मैं रूट एलिमेंट को कैसे गेट करूंगा, मैंने यहाँ पे लिखा माई डिव और my div is equal to मैंने यहाँ लिख दिया डॉक्यूमेंट डॉट क्यूरी सेलेक्टर, है ना, और यहाँ पे मैंने पास किया आईडी, जो कि क्या है मेरी आईडी रूट है, तो मैंने रूट को पास किया, तो ये माई डिव हो गया। माई डिव होने के बाद मैं क्या करूंगा, यहाँ पे रिएक्ट, है ना, ReactDOM, ReactDOM dot right, मैंने यहाँ पे क्या लिया, ReactDOM.render, है ना, ये ReactDOM.render function लिया और React dot dot render function के अंदर मेरे को यहाँ पे इस फंक्शन को देना पड़ेगा कॉल। तो फंक्शन को कॉल कैसे देते हैं यहाँ पे, जब आप इस तरह का कोई फंक्शन बनाओगे जो कि कोई कंपोनेंट को रेंडर कर रहा है, तो उसका कॉल देने का तरीका होगा यहाँ पे। देन फिर हम यहाँ पे क्या पास करेंगे, ये वाला वेरिएबल जो मैंने बनाया माई डी, इसको मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ, ठीक है, और ये मैं लगाता हूँ सेमी कॉलम। अब हम इस एग्जाम्पल को सेव किया और इस एग्जाम्पल को मैं रन करता हूँ, तो मैंने राइट क्लिक किया और ओपन विद लाइव सर्वर पे क्लिक किया, तो देखिए एग्जाम्पल टू यहाँ पे आ रहा है। अब फर्क क्या है पहले वाले एग्जाम्पल और दूसरे वाले एग्जाम्पल में, फर्क ये है कि यहाँ पे हमने एक फंक्शन बनाया है, है ना, ये वाला फंक्शन, और इस फंक्शन ने हमको एक कंपोनेंट रिटर्न किया है, और इस कंपोनेंट मतलब यहाँ पे ये h1 कंपोनेंट है, तो h1 कंपोनेंट इस फंक्शन ने हमको रिटर्न किया है और यहाँ पे हम लोगों ने उसको रेंडर कराया है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट एग्जांपल जो देखेंगे उसमें हम मल्टीपल कंपोनेंट बनाएंगे। मल्टीपल कंपोनेंट मतलब यहाँ तो अभी हमने एक h1 कंपोनेंट बनाया है, फिर हम क्या करेंगे h1 के साथ कुछ और पैराग्राफ हो सकता है, ULLI लिस्ट हो सकती है, ऑर्डर लिस्ट हो सकती है, अनऑर्डर लिस्ट हो सकती है, उसको भी हम लोग साथ में मल्टीपल कंपोनेंट रेंडर कराएंगे JSX के थ्रू।